नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Dietnfitness में। मैं हूं आपकी होस्ट आकांक्षा और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि वृद्धावस्था यानी कि बुढ़ापे के लिए कौन सा आहार सही है। तो दोस्तों, वृद्धावस्था यानी कि बुढ़ापे का जो समय होता है उस समय पे सभी लोगों के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य का खास ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस उम्र में ऐसे पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है जो कोई भी बीमारी है यानी कि कोई भी रोग है उनसे लड़ने की क्षमता दे। साथ ही साथ एक ऐसा आहार ज़रूरी है जो इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाए, पाचन के लिए हल्का हो और साथ ही साथ अच्छी मात्रा में ऊर्जा भी दे। हम अगर सही समय पे सही ध्यान दें तो ये सारी चीज़ें करना आसान भी है। और दूसरी एक ज़रूरी बात ये है कि बुढ़ापे में अगर diabetes है या फिर दिल की कोई बीमारी है तो इस हिसाब से आपका आहार होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। और उसी के साथ साथ जो भी दवाइयाँ है वो भी समय पे लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके साथ आप थोड़ी हल्की फुल्की अगर एक्सरसाइज करते हो यानी कि व्यायाम करते हो, जैसे कि ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस 30 से 45 मिनट अगर आप चलने जाते हो तो वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है हमारी सेहत के लिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम इसी विषय पे बात करने वाले हैं कि बुढ़ापे के दौरान यानी कि वृद्धावस्था के दौरान ऐसे कौन से कौन से पदार्थ हैं और ऐसे कौन से कौन से पोषक तत्व हैं जो हमारे शरीर के लिए लेना आवश्यक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आपको याद दिला दूं, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो जब भी आएगी तो उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में मैं सबसे पहले आपको ऐसे पोषक तत्व बताने वाली हूँ जो बुढ़ापे के दौरान वृद्धावस्था के लिए ज़रूरी है। और फिर हम फूड के जो ऑप्शंस हैं यानी कि खाने के पदार्थ के जो भी ऑप्शंस हैं वो देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कैल्शियम और विटामिन डी की। तो वृद्धावस्था के दौरान जो गैस्ट्रिक एसिड होता है और जो हॉर्मोन्स होते हैं शरीर के, उनमें बहुत ही ज़्यादा बदलाव आने लगते हैं। और इस अवस्था में फिर कैल्शियम है या फिर विटामिन डी है, ऐसे पोषक तत्वों की शरीर के जो लेवल्स होते हैं वो भी बहुत कम होने लगते हैं। इसीलिए सही समय पे जांच करवाना भी ज़रूरी है। तो आहार में भी इन पदार्थों का समावेश आपको करना है जो कि कैल्शियम और विटामिन डी से रिच हो। और अगर जांच करके फिर पता चलता है तो डॉक्टर से बात करके फिर जो भी मेडिसिन यानी कि दवाई देते हैं, सप्लीमेंट्स जो देते हैं, उनको भी आप चालू कर सकते हो।
कैल्शियम और विटामिन डी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी पोषक तत्व हो जाते हैं वृद्धावस्था के दौरान, क्योंकि फिर हड्डियाँ जो है वो कमज़ोर होती है, दांत जो होते हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर होने लगते हैं, दांत गिरने भी लगते हैं। तो इसीलिए शरीर में कैल्शियम और विटामिन डी की सही मात्रा होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है, ताकि हड्डियाँ जो है, दांत जो है वो मजबूत रहे। उसी के साथ साथ ओवरऑल अगर इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिकार शक्ति हम देखें तो वो अच्छी बनी रहने के लिए ये दो पोषक तत्व आवश्यक है। तो इसीलिए आहार में फिर दूध और दूध के पदार्थ है, ताज़ी हरी पत्तेदार सब्जियाँ है, समुद्री मछली जो है, इनका समावेश आहार में करना चाहिए। उसी के साथ सूखा मेवा है या फिर मशरूम का सेवन करना चाहिए, रागी जैसे जो अनाज होते हैं, ऐसे बहुत सारे पदार्थों का सेवन आहार में करना चाहिए। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखनी है आपको कि किसी भी बूढ़े व्यक्ति को ये खाना देते हुए आपको ये याद रखना है कि मात्रा बहुत ही सही होनी चाहिए। तो ज़्यादा मात्रा में अगर आप देते हो तो उनको पाचन के लिए यानी कि डाइजेशन के लिए तकलीफ़ हो सकती है, तो थोड़ी-थोड़ी मात्रा में रोज़ ये पदार्थ आपको देने हैं। दूसरे पोषक तत्व की हम बात करेंगे जो कि है vitamin B twelve. Vitamin B twelve जो है वो हमारे नर्व फंक्शन यानी कि जो दिमाग का कार्य होता है और हमारे जो ब्लड सेल्स यानी कि रक्त कोशिकाएँ का कार्य होता है उनको सहारा देता है, इसीलिए बी ट्वेल्व की मात्रा सही होना आवश्यक है। लेकिन क्या हो जाता है, वृद्धावस्था में जो नेचुरल एसिड्स होते हैं हमारे पेट के, उनका स्राव कम हो जाता है, फिर उसके कारण बी ट्वेल्व का जो अब्जॉर्प्शन है हमारे शरीर में यानी कि जो शोषण है वो बहुत ही कम हो जाता है। तो इसीलिए आहार में बी ट्वेल्व की अच्छी मात्रा लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। यहाँ पे बी ट्वेल्व की सही मात्रा पाने के लिए आहार में मांसाहारी पदार्थ अगर हम देखें तो लाल मांस है, चिकन, मछली या फिर अंडे है, ऐसे पदार्थों का समावेश करना है। और वेजिटेरियन यानी कि शाकाहारी पदार्थों की अगर हम बात करें तो दूध और दूध के पदार्थ है या फिर ओट्स जो होते हैं, फोर्टिफाइड सीरियल्स जो आते हैं, सोयाबीन है, ऐसे पदार्थों का ज़्यादा मात्रा में सेवन करना चाहिए। ऐसे ही कुछ पदार्थों की अगर हम बात करें तो पदार्थों में देखा जाए तो मछली है। मछली से हमारे शरीर को बहुत ही अच्छी मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स और प्रोटीन मिलता है। तो अगर आपको diabetes या फिर हृदय की कोई बीमारी है फिर भी आप लीन फिश यानी कि जो कम फैट वाली मछली आती है, ऐसी मछलियों का सेवन ज़रूर कर सकते हो, जैसे कि टूना है या फिर सालमन मछली है, मैकरल है, ऐसी मछलियों का सेवन ज़रूर करना चाहिए। और शाकाहारी पदार्थों की अगर हम बात करें तो भी ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है शरीर को, इसीलिए अलसी है, सूरजमुखी के बीज है या फिर रोस्टेड फ्लैक्सीड के साथ साथ आजकल रोस्टेड पम्पकिन सीड्स यानी कि कद्दू के बीज भी आते हैं, ऐसे बीज का है। या फिर सूखा मेवा में बात करें तो बादाम है, अखरोट है, ऐसे पदार्थों का ऊपर ऊपर से सेवन करते रहना चाहिए। दूसरी एक समस्या अगर हमने देखी तो दांत का, जैसे मैंने बोला कि बहुत ही ज़्यादा उम्र है अगर किसी व्यक्ति की तो फिर उनके दांत बहुत ही कमज़ोर हो जाते हैं, तो सूखा मेवा है या फिर बाकी की चीज़ों का वो सेवन नहीं कर पाते हैं। ऐसे समय पे फिर उसका पूरा चूरा यानी कि पाउडर करके मिक्सर में ग्राइंड करके फिर वो दूध के साथ सूखे मेवे का पाउडर है या फिर अलसी जो है, ऐसे पदार्थ आप उन्हें दे सकते हो। ये सारे पदार्थ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी इसलिए हो जाते हैं क्योंकि ये हड्डियों के लिए भी अच्छे होते हैं, यानी कि बुढ़ापे में जो हड्डियाँ कमज़ोर होती है उनके लिए भी ये अच्छे होते हैं। अच्छी मात्रा में हमारे शरीर को प्रोटीन भी देते हैं और क्योंकि ये ओमेगा थ्री से भरपूर है तो हृदय के पेशेंट्स के लिए या फिर diabetes के पेशेंट्स के लिए अच्छा रहता है और हमारे बाकी के भी जो फंक्शंस होते हैं बॉडी के उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करता है। तो इसलिए इन पदार्थों का सेवन ज़रूर करना चाहिए बुढ़ापे में। अब बात करेंगे साबुत अनाज की। तो साबुत अनाज जो है वो हमारे आहार का सबसे अहम हिस्सा है, जैसे कि ज्वार है, बाजरी है, नाचनी है या फिर बाकी के भी जो साबुत अनाज आते हैं उनका सेवन बुढ़ापे में भी ज़रूर करना चाहिए क्योंकि ये हमें बहुत ही अच्छी मात्रा में शरीर को ऊर्जा देते हैं। क्योंकि कार्बोहाइड्रेट्स का सबसे मुख्य स्रोत अगर हम कहें तो वो साबुत अनाज है। साथ ही साथ इसमें जो फाइबर की मात्रा पाई जाती है वो डाइजेशन के लिए यानी कि पचन के लिए मदद करती है। बुढ़ापे में एक कॉमन यानी कि आम समस्या हो जाती है कब्ज़ की, यानी कि पेट में कुछ टिकता नहीं है या फिर बहुत ही डाइजेशन में तकलीफ़ होती है। तो ऐसे समय के लिए भी साबुत अनाज अगर अच्छी मात्रा में सेवन करते हो तो फिर ये डाइजेशन की तकलीफ़ें दूर होने के लिए भी मदद होती है। अगला पदार्थ है ताज़े फल और सब्जियाँ। तो जैसे ही हर उम्र की व्यक्तियों के लिए ताज़े फल और सब्जियाँ लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वैसे ही बूढ़े लोगों के लिए यानी कि वृद्ध व्यक्तियों के लिए भी ताज़े फल और सब्जियों का सेवन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि ये हमारे शरीर को बहुत अच्छी मात्रा में सॉल्यूबल फाइबर देते हैं। उसी के साथ साथ बहुत ही अच्छी मात्रा में जो विटामिन्स है, मिनरल्स है, ये सारे भी मिलते हैं हमें इनसे। तो इसीलिए इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा ये मदद करते हैं। साथ ही साथ एंटीऑक्सीडेंट से भी ये भरपूर होते हैं। इसीलिए अलग-अलग प्रकार की जो ताज़ी सब्जियां हैं और ताज़े फल हैं, इनका सेवन वृद्ध लोगों को अपने आहार में ज़रूर करना चाहिए। अब बात करेंगे तरल पदार्थों की। तो तरल पदार्थ यानी कि लिक्विड्स, कभी-कभी क्या हो जाता है कि वृद्ध लोगों के लिए पाचन में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, यानी कि कुछ भी वो खाते हैं तो वो पचता नहीं है उनके पेट में और फिर इसके कारण उनका पोषण जो है वो अधूरा रह जाता है। फिर उसी के कारण उनकी जो एनर्जी है यानी कि ऊर्जा का जो स्तर है वो बहुत नीचे आ जाता है। फिर अगर लंबे समय की अगर हम बात करें तो उनकी जो रोग प्रतिकार शक्ति है वो भी कम हो सकती है। तो ऐसे समय पे यानी कि जब उन्हें कुछ पच नहीं रहा है, कुछ खाना जा नहीं रहा है अंदर, तो ऐसे समय पे तरल पदार्थ यानी कि लिक्विड्स आप ज़रूर दे सकते हो उन्हें, जैसे कि नारियल पानी है या फिर जूस है, अलग-अलग फलों के जूस है या फिर मिल्क शेक भी कभी-कभार आप दे सकते हो। ऐसे तरल पदार्थ आप ट्राई कर सकते हो ज़रूर, क्योंकि इससे क्या होता है शरीर को पोषण भी अच्छी मात्रा में मिलता है, शरीर का हाइड्रेशन यानी कि नमी भी बनी रहती है और साथ ही साथ उन्हें अच्छी मात्रा में इससे ऊर्जा भी मिलती है। और एक फ़ायदा लिक्विड्स का ये है कि लिक्विड से जो भी पदार्थ आप दे रहे हो उन्हें, वो उसका अब्जॉर्प्शन यानी कि शोषण शरीर में बहुत ही अच्छे से होता है, तो अब्जॉर्प्शन के लिए बहुत इजी हो जाता है। इसीलिए नारियल पानी जैसे अगर आप पदार्थ देते हो तो शरीर का इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस जिसे कहता है वो भी बना रहता है। फिर बीपी यानी कि रक्तचाप की समस्या अगर किसे है तो उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। तो ये सारे पदार्थ और ये सारे पोषक तत्व है जो old age यानी कि वृद्धापकालीन लोगों को लेना आवश्यक है। एक चीज़ ये भी याद रखनी है आपको कि जैसे ही old age चालू हो जाता है वो आप डिसाइड कर सकते हो कि कब old age आपका चालू होता है, क्योंकि हर किसी का अलग-अलग होता है। कुछ-कुछ लोगों को 40 या फिर 45 की उम्र में ही बहुत ज़्यादा थकावट है या फिर उम्र का हिसाब लग जाता है उन्हें। कुछ-कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो 60 है या फिर 70 साल की उम्र में भी बहुत ही ज़्यादा यंग रहते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन इसीलिए जब भी आपको लगता है कि आपको आपकी हेल्थ का ख्याल, वैसे तो हर उम्र में अपनी हेल्थ का ख्याल रखना आवश्यक है, लेकिन ख़ास तौर पे जब भी वृद्धापकाल चालू हो जाता है तो सिगरेट है, शराब है, तंबाकू है, ऐसी चीज़ों का अगर आप सेवन पहले कर भी रहे हो तो ऐसी चीज़ों का सेवन आपको इस उम्र के बाद रोक देना चाहिए, क्योंकि फिर उसका आपकी सेहत पे बहुत ही ज़्यादा बुरा असर पड़ता है। और इन सारी चीज़ों के साथ ये भी आपको ध्यान रखना है कि पानी का सेवन अच्छी मात्रा में करना है और जितना हो सके उतना हल्का फुल्का व्यायाम यानी कि एक्सरसाइज भी आप ज़रूर कर सकते हो। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों। आई होप कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें और आप कमेंट्स में मुझे ये भी बता सकते हो कि ऐसे कौन से कौन से और विषयों के ऊपर आप वीडियोस देखना चाहते हो। तो मैं अब आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।